Friends, welcome back to my channel Shipra Sajwan. और आज जो मेरा टॉपिक है वो टॉपिक है हस्बैंड वाइफ के रिश्तों को लेकर। हस्बैंड वाइफ के रिश्ते कैसे सही हों या थोड़ी बहुत, देखिए थोड़ी बहुत नोकझोंक चलती रहती है, चलनी ही चाहिए, उसी से कहते हैं प्यार बढ़ता है। हर रिश्ते में थोड़ी बहुत नोकझोंक ठीक है, बट चीज़ें कब बिगड़ती हैं, क्या चीज़ें ऐसी होती हैं, क्यों हस्बैंड वाइफ में झगड़े होते हैं, तो मैं आज आपसे कुछ पॉइंट्स हैं मेरे, मैं वो शेयर करना। पहला पॉइंट है मेरा आपसी समझ। ये रिश्ता एक ऐसा रिश्ता है जहाँ पर आपको एक दूसरे के लिए एक दूसरे की रिक्वायरमेंट, एक दूसरे को मतलब अ, समझना पड़ेगा, एक दूसरे को किस चीज़ से प्रॉब्लम है, आपका नेचर कैसा है, ये चीज़ आपको बहुत ज़रूरी है जानना। कुछ चीज़ें आप दोनों को एक दूसरे की जाननी है, मतलब बिना कहे समझने वाली बातें होती है ना, जैसे आंखों आंखों में बातें हो गई, तो आपको कुछ चीज़ें समझनी पड़ेंगी बिना कुछ कहे। आपको एक दूसरे की बातों को, किस चीज़ से उन्हें बुरा लगता है, क्या चीज़ है, वो आपको सब देखना पड़ेगा। सेकंड पॉइंट है किसी की बुराई आपस में किसी से भी ना, देखिए जैसे आपकी फ्रेंड्स है या कुछ भी, सामने अगर आपके हस्बैंड बैठे हों तो आप प्लीज़ कभी भी उनकी बुराई मत कीजिए। सामने मतलब आप सामने कुछ ऐसा कहते थे हैं मजाक में, आपने तो मजाक में कह दिया, लेकिन उन्होंने किस वे में समझा है, उन्होंने कैसे उस चीज़ को लिया है, वो आप नहीं समझ सकते। तो इसलिए कभी भी एक दूसरे को, चाहे चाहे वाइफ हो, वाइफ को कभी भी हस्बैंड की बुराई नहीं करनी चाहिए और हस्बैंड को कभी भी वाइफ की बुराई नहीं करनी चाहिए किसी के भी सामने। पॉइंट है जो वो मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि जि-, जितनी भी आपके हस्बैंड की अर्निंग है, जो उनकी सैलरी है, उसमें खुश रहिए। देखिए कभी कभी अपने हस्बैंड पे बर्डन डालते हैं, हम बोलते हैं नहीं ऐसा नहीं वैसा नहीं। देखिए जितने इंसान की कैपेसिटी होगी, कोई भी ये जो हस्बैंड है वो हमेशा यही चाहता है कि बेस्ट से बेस्ट अपनी फैमिली के लिए करे, अच्छे से अच्छे, जितनी उसकी सैलरी है उसमें, तो जितनी भी उनकी इनकम है उसमें एडजस्ट करना, उसमें खुश रहना, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। कहते हैं ना हस्बैंड तो सिर्फ कमाते हैं, लेकिन जो घर को सजाता है, जो घर को मेंटेन करती है, वो एक औरत करती है। तो यहाँ पे भी रिश्तों में बहुत जैसा होता है ना कि आप नहीं, अगर आप उनको ये चीज़ें बोलेंगे या आप उनको ये चीज़ें रियलाइज़ कराएंगे तो कि उनका ऐसा है उनका, तो हम लोग अभी तो जितनी भी उनको, जितनी भी उनकी अर्निंग है उसमें आप घर को manage करने की कोशिश कीजिए। तो आपकी वैल्यू है वो हस्बैंड की नज़र में बहुत ऊंची हो जाएगी अगर आप ये करेंगे तो। लेकिन अगर आप उसी चीज़ के लिए उल्टा, उसी का उल्टा अगर आप उस चीज़ को बुरा कहेंगी, कहेंगी, उनको ब्लेम करेंगी या उनको उनकी अर्निंग के लिए टोकेंगी, तो वो चीज़ें गलत हो जाएंगी, वो आपके बारे में अच्छा नहीं सोचेंगे। फोर्थ पॉइंट है मेरा कि कभी भी हस्बैंड को वाइफ के लिए या वाइफ को, जैसी भी है आपकी वाइफ है, मोटी छोटी काली, मतलब जो चाहें आप मतलब फेस फिजिकल ले लीजिए, चाहे आप मेंटल के मतलब वो ऐसी हैं, कभी भी अपने किसी और relation में जो हैं लोग उनसे कंपेयर मत कीजिए। कंपेयर करना बहुत बुरा होता है। जब आप कंपेयर करते हैं तो सामने वाला आपके बारे उसको, क्योंकि वो कितना भी कर ले आप उसकी कभी भी खामियां ही निकालेंगे। तो इसलिए कभी भी किसी का ना किसी वाइफ को कभी हस्बैंड से किसी की कंपेयर करनी चाहिए, चाहे आप जीजा जी अपने भैया किसी से भी, और ना जो हस्बैंड है उसको वाइफ की कंपेयर करनी, अपनी वाइफ की किसी और से कंपेयर करनी चाहिए। तो जैसी भी है मेरे लिए अच्छी है, ये सोच। और देखिए फिफ्थ पॉइंट है कि हमेशा मैंने ये चीज़ें आप नोट करेंगे या आपने नोट किया होगा, जब भी हस्बैंड वाइफ में झगड़े होते हैं तो वो शायद अपने झगड़े जो उनके पर्सनल हो वो कम हो, किसी दूसरे के चलते ज़्यादा हो जाते हैं। कभी मनमुटाव क्या होता है, दूसरे के चलते बहुत होता है। दूसरा मतलब आपके relation में कोई भी हो, जैसे हस्बैंड के relation में कोई होते हैं, मान लीजिए आप किसी की शादी में गए हैं और वहाँ पर आपको उस तरह से सम्मान नहीं मिला है कुछ भी, तो आप हमेशा हस्बैंड को बोलेंगे देखो मैं वहाँ पर गई थी और तुम रिलेटिव हैं तुम्हारे, ये ऐसा वैसा। तो किसी और के चलते अपने घर में झगड़े मत कीजिए। देखिए जिसने जो किया, जिसकी जो आदत होती है वो आपके साथ ऐसा करेगा, वो चीज़ें आपको समझनी चाहिए मुझे कितना और कहाँ पे टाइम देना है, मतलब चाहे वो हस्बैंड हो चाहे वो वाइफ हो। अगर आपको लगता है कि उनके घर जाना या उनके लिए ज़्यादा कुछ करना बाद में आपको प्रॉब्लम होती है, और देखिए हस्बैंड अपने जो उनके रिश्तेदार हैं वो उनके लिए करेंगे ही करेंगे और आप भी करेंगी, मतलब वाइफ को भी ज़रूरी है करना। तो हस्बैंड और वाइफ में अगर आप लोगों में किसी और के चलते अगर आप झगड़ा करते हैं तो मत कीजिएगा, क्योंकि उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, आपके ही relation ख़राब है। मेरा कि देखिए कभी भी कोई भी झगड़ा हो रहा हो या कुछ भी, जब चीज़ें बढ़ जाती हैं तो किसी एक को चुप हो जाना चाहिए। ये नहीं है कि जब हस्बैंड झगड़ा झगड़ा कर रहे हैं या हस्बैंड बोल रहे हैं तो वाइफ को भी, वाइफ भी क्या है कि मैं भी किसी से कम नहीं हूँ, मैं भी बोलूँगी। तो बोलना और ये झगड़ा, इस झगड़े का कोई भी अंत नहीं है, कोई निष्कर्ष नहीं है। तो आप झगड़ा करते रहिए, करते रहिए, उसको कितना भी बढ़ाते रहिए, चीज़ें ख़राब ही होंगी, सही नहीं होंगी। तो अगर हस्बैंड ज़्यादा बोल रहे हैं, हस्बैंड के को बहुत गुस्सा आ रहा है तो वाइफ को चुप हो जाना चाहिए, और जब वाइफ ज़्यादा झगड़ा करती है या वाइफ ज़्यादा बोल रही है तो हस्बैंड को चुप हो जाना चाहिए। मतलब कहीं ना कहीं एक दूसरे को ये नहीं कि मैं तो उससे बड़ा, मैं तो उससे बड़ा, ये नहीं, किसी ना किसी को शांत रहना चाहिए। देखिए सेवन्थ पॉइंट है मेरा कि कभी भी जैसे वाइफ कुछ करती है आपके लिए या हस्बैंड कभी भी कुछ करते हैं, अक्सर क्या होता है अगर हस्बैंड ने मान ली कुछ किया वाइफ के लिए, जैसे एक साड़ी लेकर आ गए, तो वाइफ अरे रहने दो यार तुम्हारे तो ये, मतलब वाइफ हमेशा उसको मतलब ऐसे बोलते हैं कि हाँ ठीक है ठीक है, या हस या वाइफ ने कुछ कर दिया तो हस्बैंड भी हाँ ठीक है ठीक है, मतलब ऐसे ना करके आप उस चीज़ को अच्छे से कि हाँ चलो मतलब एक दूसरे को तारीफ़ की बहुत ज़रूरत पड़ती है। देखिए बीच बीच में आप कहते हैं ना किसी ना आप एक दूसरे को अगर मोटिवेट करते रहेंगे ना तो हमेशा आप सच मानिए रिश्ता इतना अच्छा चलता है कि अगर एक, अगर आपको लग रहा हो कि अगर एक लाइफ में कुछ गलत कर रहा है या कुछ भी आपको लग रहा है कि उस चीज़ को वो सही नहीं है तो आप उसको मोटिवेट कीजिए, उसकी तारीफ़ कीजिए कि तुम ऐसा करती थी, पहले तुमने ऐसा किया था, अब तुम ऐसी क्यों हो गई हो। तो चीज़ें उस चीज़ को प्यार से समझाइए और हमेशा एक दूसरे को मोटिवेट करना है, ना कि डांटना है, धमकाना है, ये चीज़ें नहीं करनी। हमेशा एक दूसरे को समय समय पर जहाँ जब आपको लगता है, देखिए कभी होता है ना कि जैसे मूड अपसेट, आपका दिमाग ख़राब है, जैसे हस्बैंड का कभी-कभी दिमाग ख़राब है, चाहे वो बिजनेस को लेकर हो, चाहे वो जॉब को, कोई भी चीज़ हो, तो आपको उस चीज़ को भड़कना नहीं है कि यार तुम्हारी गलती थी और देख लो तुमने ऐसा किया है, तुम्हारे साथ ऐसा ही होना चाहिए था, और करो और करो, ऐसा ये चीज़ें ना करके कि ठीक है जो हो गया हो गया, लेकिन अगर आप अब नहीं समझे तो बहुत गलत होगा। मतलब अब आप ही देख लीजिए, मतलब उस चीज़ को आप सही तरीके से बताएंगी, उस चीज़ को अगर सही तरीके से आप बोलेंगी तो बहुत फ़र्क पड़ता है उस चीज़ का, वो आपकी बातें ज़रूर मानेंगे। कहीं ना कहीं हाँ, ये जब ये चीज़ें बहुत होती हैं कि अगर वाइफ परेशान होती है तो हस्बैंड भी कि हाँ ठीक है ठीक है, एक दूसरे को देखिए टाइम टाइम पे मोटिवेशन की, एक दूसरे को तारीफ़ की बहुत ज़रूरत होती है। अगर थोड़ा सा भी कुछ अच्छा काम वाइफ ने आपके लिए किया है तो हस्बैंड को अप्रिशिएट करना चाहिए, हस्बैंड को हमेशा कि हाँ ठीक है ठीक है, अरे तुमने मेरे लिए ये किया, ऐसा किया। और वहीं अगर वाइफ कुछ करे तो हस्बैंड को भी, और इस चीज़ से बहुत असर पड़ता है, आपके जो रिश्ते पे बहुत अच्छा इस असर पड़ता है कि जब आप किसी की तारीफ़ करते हैं तो वो इंसान और बढ़ चढ़ के आपके लिए कुछ करने के लिए तैयार होता है कि नहीं इसने मेरे लिए ऐसा बोला, अब मैं और अच्छा करूँगी, और अच्छा करूँगा। चाहे वो बच्चे हों, चाहे वो हस्बैंड वाइफ हों, किस हर किसी पे ये रूल लागू होता है कि आप हमेशा एक दूसरे को अप्रिशिएट। मेन पॉइंट है कि एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करना बहुत ज़रूरी है। टाइम स्पेंड करने का मतलब है एक दूसरे की बातें सुननी है, एक दूसरे की बातें समझनी है। आप चाहे आधा घंटा चाहे एक घंटा, अगर आप बाहर नहीं जा पा रहे हैं, जैसे अपने ऑफिस के चलते, बच्चों के चलते, पढ़ाई वगैरह जो भी है, आप बाहर नहीं जा पा रहे हैं, तो आप घर पे रह के टाइम एक दूसरे के साथ अच्छा टाइम स्पेंड कीजिए, एक दूसरे से बातें कीजिए, आगे क्या करना है लाइफ में। किसी को या आपको जैसा होता है ना, किसी भी चीज़ का जब हम बात करते हैं ना तो उसका हल निकलता है। जब जब हम बात करेंगे तब उसका सलूशन निकलता है, बिना बात करे किसी भी चीज़ का सलूशन नहीं निकलता। तो अगर आपको कोई दिक्कत है एक दूसरे से भी, चाहे किसी भी प्रॉब्लम, उस चीज़ को आप बात करके सुलझा सकते हैं। तो टाइम देना बहुत ज़रूरी है। ये कि एक दूसरे की हेल्थ पे बहुत ध्यान दीजिए। आपको हस्बैंड की हेल्थ पे, हस्बैंड को क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, क्या चीज़ है, अगर कोई भी उनकी ऐसी गलत आदत है, वो टाइम पे खाना नहीं खाते हैं या अक्सर ऐसे ही करते हैं जेंट्स लोगों का क्या है, वो होता है कि हाँ खा लूँगा या अभी खा लूँगा या पहले काम।
<clears throat> हमेशा वो लोग यही करते हैं कि हाँ अभी खा लूँगा, तभी खा लूँगा, रुक जाओ, अरे कोई बात नहीं खा लूँगा। तो इस चीज़ की हेल्थ का आप लोगों को आपस में ध्यान रखना है। जैसे होता ना आ, मैंने देखा है अक्सर कि वाइफ तो पूरा पूरा ध्यान रखती है हस्बैंड का, लेकिन हस्बैंड वहीं पर उतना ध्यान नहीं रखते कि जैसे खा मतलब तो अगर आप ये चीज़ें करते हैं तो सच मानिए बहुत अच्छी बात मतलब हो जाती है और बहुत अच्छा एक दूसरे के लिए बहुत रिस्पेक्ट बढ़ जाती है कि जैसे खाना खाया है नहीं या क्या खा, या जैसे होता है कि लेडीज़ बहुत लापरवाही करती हैं अक्सर, मैं जो फीमेल्स होती हैं वो बहुत लापरवाही करती हैं, तो वो चीज़ें आपको नोट करनी है। हर हस्बैंड को ये चीज़ें नोट करनी चाहिए कि उसकी वाइफ को क्या खाने में क्या पसंद है या क्या चाहिए या उसकी अभी रिक्वायरमेंट उनको क्या तकलीफ़ है, तो जैसे डॉक्टर के पास ले जाना है कुछ है, तो उस चीज़ को सीरियस लेके अगर आप एक दूसरे के लिए करेंगे तो सच मानिए बहुत अच्छा ना एक दूसरे के लिए ये रिश्ते चलाने के लिए ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। क्योंकि एक हस्बैंड ही देखिए वाइफ का हमेशा एक ये relation ऐसा है कि बच्चे अपने लड़की होती है तो लड़ जाती है शादी करके, लड़के अपना घर चला जाता है, तो हस्बैंड वाइफ ही रह जाते हैं। तो इसलिए आपको एक दूसरे का, लोगों को एक दूसरे का बहुत ध्यान देना चाहिए। और ये जो मेरे सभी पॉइंट्स थे वो आपने देख सुन लिए हैं, देख लिए। तो मैं जाते जाते एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि देखो गुण संपन्न तो कोई नहीं होता, किसी में कोई ना कोई कमियाँ होती हैं, हर इंसान में कोई ना कोई कमी होती है। और जब हम किसी इंसान की कमियों के साथ रहने लग जाते हैं ना, तो उस relation को चलाने में देखिए कहते हैं ना आप देखिए अच्छे के साथ तो हर कोई रह सकता है, है ना, लेकिन आप जब किसी इंसान की खामियों के साथ रहते हैं, खामियों के साथ ना, एक दूसरे की खामियों के साथ जीना, यही तो प्यार है। तो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स और शेयर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे मुझे अच्छा लगता है, तो इतना आप मेरे लिए कर सकते हैं। और अगर आपको कोई भी मुझसे बात करनी है या आपको कोई भी मुझसे कोई क्वेश्चन पूछना है तो प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में आके आप अपना क्वेश्चन या अपनी बातें लिख सकते हैं। Thank you so much.